Everyone, welcome back to my channel, this side Siddhi. And आज की क्लास में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ MHI02 के कुछ important topics with previous year question papers के साथ। आज की वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि आप सभी की इतनी रिक्वेस्ट थी कि मैम दिसंबर 2022 का जो आपका एग्ज़ाम चल रहा है उसमें MHI2 यानी कि जो आपका मॉडर्न वर्ल्ड है, यहाँ से आपको क्या पढ़ना चाहिए, सबसे ज़्यादा आपको क्वेश्चंस कहाँ से पूछे जाते हैं, इस पर यहाँ पे मैं वीडियो लेकर के आई हूँ। जैसे कि अभी तक आपने MHI1 और MHI5 का ऑलरेडी एग्ज़ाम हो चुका है, जिसमें मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई थी और आपने देखा था कि मैक्सिमम वहीं से क्वेश्चंस पूछे गए थे। रही बात आपकी, अब आपका एग्ज़ाम है जनवरी में MHI2 की और MHI4 की, ठीक है। MHI4 का मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ कि अब तक आपके जो लास्ट 5 प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर में सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस कहाँ से आते हैं और आपको उसके अंदर क्या चीज़ लिखना चाहिए क्या नहीं, वो मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप MHI04 की प्लेलिस्ट को चेकआउट कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आपको जो भी वीडियो देखनी हो आप लोग उस प्लेलिस्ट में जा कर के देख सकते हो, आपको उससे रिलेटेड सारी वीडियोस प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। रही बात आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ MHI02 के बारे में। तो MHI2 बहुत ही ज़्यादा सबको इसमें कुछ कुछ यहाँ पे प्रॉब्लम रहती है कि इसमें हमें क्या पढ़ना चाहिए क्या नहीं। तो वीडियो के एंड तक बने रहना। अगर आप लोगों ने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है तो आज की वीडियो में जितना मैं आपको बताऊँ इतना करके जाना। साथ में आपको मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर भी दिखाऊंगी, ठीक है, कि किस तरीके से MHI2 से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। बाकी इसकी मैंने ऑलरेडी कुछ 2-3 प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस यहाँ पे वीडियोस अपलोड कर रखी हैं। अगर आपने उस वीडियो को भी नहीं देखा है तो आप लोग जा कर के MHI02 की प्लेलिस्ट में चेकआउट कर लेना। चलिए ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए जल्दी से अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस कर लो और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि MHI2 में जो दिसंबर 2022 का आपका एग्ज़ाम है, यहाँ से आपको क्या-क्या चीज़ें करनी चाहिए और क्या-क्या नहीं। तो जैसे कि आप लोगों ने इससे पहले मैंने प्रीवियस वीडियोस में आपको ऑलरेडी इंपॉर्टेंट चैप्टर्स जो है बताए हुए थे, तो जिसमें मैंने आपको बताया था कि कहाँ से आपके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं या कहाँ से आपके पूछे जाने के पूरे चांसेस हैं। जैसे कि आपने उस प्रीवियस वीडियो में देखा था, मैंने आपको ह्यूमैनिज्म यानी जो आपको पुनर्जागरण है, जो यूनिट 1 है, वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसी रेनेसांस के अंदर ही आपका जो सब टॉपिक है ह्यूमैनिज्म यानी कि मानवतावाद, ये हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है 10 मार्क्स का, ठीक है। ये कभी 20 में नहीं आता। रेनेसांस वाला मैं क्वेश्चन की अगर मैं बात करूँ तो ये कभी 10 में दे देगा लेकिन और कभी 20 में, लेकिन ह्यूमैनिज्म जो है यूनिट 1 वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो जल्दी से पहले तो आपको क्या करना है, यूनिट 1 पढ़ के ज़रूर जाना। यहाँ से आपको एक क्वेश्चन देखने को ज़रूर मिलेगा, या तो 10 मार्क्स का आएगा या तो वो 20 मार्क्स का आएगा, ठीक। चलिए इसके बाद मैं आपको बात करने वाली हूँ यूनिट टू की, ठीक है। यहाँ पे नहीं लिखा लेकिन मैं आपको वैसे बता रही हूँ। पहले तो आपको यूनिट वन समझ आया, यूनिट वन हंड्रेड परसेंट है, पूरी गारंटी है कि आपसे वहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा। अभी मैं आपको प्रीवियस ईयर भी दिखाने वाली हूँ कि वन से किस तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। रही बात आपकी क्वेश्चन यूनिट टू की, देखो यूनिट टू और यूनिट थ्री की अगर मैं बात करूँ, ये दोनों ही आपका जो चैप्टर है ये आपका है इनलाइटनमेंट के ऊपर, ठीक है। किसके ऊपर है आपका? इनलाइटनमेंट के ऊपर है। तो इनलाइटनमेंट भी हंड्रेड परसेंट है कि यहाँ से एक क्वेश्चन आएगा, यहाँ से भी या तो आपका एक ही क्वेश्चन आएगा, या तो टेन मार्क्स का पूछेगा या तो ट्वेंटी का, ठीक है। अगर आपका जो पहला यूनिट है, जो फर्स्ट यूनिट है, ये टेन का आएगा तो ये ट्वेंटी का आएगा, और अगर ये ट्वेंटी का आएगा तो ये टेन का आएगा। इस तरीके से ये लोग पूछते हैं, लेकिन आएगा ज़रूर। तो आप लोगों को एक चीज़ समझ आई कि आपको यूनिट वन भी पढ़ना है, यूनिट टू भी पढ़ना है, यूनिट थ्री भी पढ़ना है। थ्री में क्या है, इनलाइटनमेंट के यहाँ पे क्रिटिसाइज, इसकी आलोचना की गई है, उसके कुछ थिंकर्स हैं यहाँ पर, आपके कुछ इतिहासकार हैं जिन्होंने अपने व्यूज़ रखे थे इनलाइटनमेंट को लेकर के, उसके बारे में डिस्कस कर रखा है, ठीक है। तो अभी तक आपको क्या समझ आया कि आपको, तो यहाँ तक अगर आप लोगों ने कर लिया तो आपके थर्टी मार्क्स अराउंड यहाँ पर आपके कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद मैं अगर बात करूँ तो आपको करना है यूनिट थर्ड, वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ से भी क्वेश्चन आएगा, जो कि आपका चैप्टर है स्टेट, सॉरी यूनिट थर्ड नहीं यूनिट फोर है। थर्ड तो भी मैंने आपको इनलाइटनमेंट का क्रिटिसाइज बता ही दिया है। यूनिट फोर है आपका स्टेट यानी कि राज्य, ठीक है। यहाँ से भी हंड्रेड परसेंट आएगा, ट्वेंटी मार्क्स का क्वेश्चन आपसे यहाँ से पूछा जाएगा, ठीक है। अगर मैं बात करूँ यहाँ से क्या क्वेश्चन आता है तो आपसे राज्य क्या होता है, स्टेट क्या होता है ये पूछेगा, और आपके मार्क्सिस्ट यानी कि आपके मार्क्सवादी के क्या थॉट है राज्य को लेकर के, वो या तो पूछ लेंगे, या तो लिबरल जो उदारवादी है इनके क्या थॉट है आपके स्टेट को लेकर के, ये पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो ये दोनों में से कोई एक पूछा जाएगा। तो यहाँ से अभी मैं आपको क्वेश्चंस भी दिखाऊंगी किस तरीके से पूछा जाता है। तो ओवरऑल आपको एक चीज़ समझ आ रही है कि अगर आप लोगों ने MHI02 की यूनिट वन, टू, थ्री और फोर को अच्छे तरीके से कर लिया तो फिफ्टी मार्क्स का जो आपका एग्ज़ाम है यहीं से हो जाएगा, ठीक है। तो मैं हंड्रेड परसेंट कह रही हूँ कि यहाँ से तो क्वेश्चन आपको दिखने ही वाला है, ये चारों ब्लॉक से आपके क्वेश्चंस यहाँ पर आपको देखने को मिलने ही वाले हैं। तो आप लोगों ने अभी तक कुछ नहीं पढ़ा, क्योंकि देखो सब पढ़ने में मत लगे रहो, प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है, क्योंकि अब आपके पास इतना टाइम नहीं है। तो आपको क्या करना है, सिर्फ जो आता ही आता है, जो आएगा ही आएगा, आपका फोकस मेनली उस पर होना चाहिए। यहाँ तक क्लियर हो गया, चलो आगे बढ़ते हैं। ये तो आपको वन टू थ्री फोर ये फर्स्ट ब्लॉक तो अच्छे से करना है। फिर देखो एक है आपका ना डीकोलोनाइजेशन, ये भी आएगा नो डाउट, ये भी आता है, यूनिट नाइनटीन है, ये भी आपके एग्जाम में ट्वेंटी मार्क्स आएगा, टेन का भी नहीं आता। आप लोगों को डीकोलोनाइजेशन भी करके जाना है, पढ़ के जाना है, यहाँ से भी आपको देखने को एक क्वेश्चन तो मिलेगा ही। आगे चलते हैं, देखो अभी दिसंबर एग्जाम की बात चल रही है तो यहाँ पर अब आपको क्या करना है। फिर मैंने आपको बताया था ब्यूरोक्रेसी जो आपका नौकरशाहीकरण है, इसको पढ़ के जाओ, ठीक है। और इसके साथ साथ आपका एक है वेलफेयर स्टेट, ठीक है, कल्याणकारी राज्य, ये भी क्वेश्चन आ जाता है टेन मार्क्स में, ट्वेंटी मार्क्स में, ये भी आपको देखने को मिल जाता है। एक आपको फिर करके जाना है ये कॉलोनिज्म, ठीक है, कॉलोनिज्म और इसके टाइप्स कि इसके कितने टाइप्स हैं, ये भी ट्वेंटी मार्क्स में आता है, तो ये भी आप पढ़ के जा सकते हो, ठीक है। लेकिन अभी क्या है, ये सारे टॉपिक देखो इंपॉर्टेंट है। कंज्यूमर भी आता है यूनिट थर्टी टू, हंड्रेड परसेंट आएगा, टेन या ट्वेंटी मार्क्स में आपको देखने को मिलेगा। यूनिट थर्टी टू है, आप इसको भी पढ़ के जा सकते हो। लेकिन अभी मैं आपको क्या सजेस्ट करूँगी कि अभी आपके पास टाइम कम है, तो आपको क्या-क्या करना चाहिए क्या-क्या नहीं, बहुत ध्यान से समझना है। और फिर इसके बाद मैं आपको क्वेश्चंस के साथ दिखाऊंगी। सबसे पहले जल्दी जल्दी आप लोग मेरे साथ चाहो तो नोट कर सकते हो। सबसे पहले अगर मैं बात करूँ, आपको क्या करना है, आपको करना है रेनेसांस, ठीक है। रेनेसांस यूनिट वन है, पुनर्जागरण किसे कहते हैं, और इसी में ही आपसे ह्यूमैनिज्म, इन दोनों में से कोई एक क्वेश्चन आपसे ज़रूर पूछेगा। या तो ये ट्वेंटी मार्क्स का आएगा या तो टेन, वो भी डिपेंड करता है उनके ऊपर किस पे पूछेंगे। नेक्स्ट मैंने आपको बताया यूनिट सेकंड है आपका इनलाइटनमेंट के ऊपर, ठीक है। इनलाइटनमेंट आपका यूनिट सेकंड और यूनिट थर्ड है, ये तो फर्स्ट है, ये सेकंड और थर्ड है, ठीक है। इनलाइटनमेंट का उसमें आपका जितनी भी क्रिटिसाइज़ किया है वो भी पूछेगा। ये भी ट्वेंटी मार्क्स और टेन में से दोनों में से एक आपको देखने को मिलेगा। जैसे कि मैंने अभी आपको ऊपर ही बताया, अगर ये ट्वेंटी का आएगा तो ये टेन का आएगा, अगर ये टेन का आएगा तो ये ट्वेंटी का आएगा, ठीक है। कभी-कभी दोनों ट्वेंटी ट्वेंटी में आएगा, लेकिन मेनली आपके इन दोनों को मिला के थर्टी मार्क्स का ही मैक्सिमम ये पूछता है। तो आपको यही मान के चलना है कि अगर आपने ये दोनों टॉपिक अच्छे से कर लिए तो आपको थर्टी मार्क्स यहीं पे मिलने वाले हैं। क्लियर? चलो नेक्स्ट ब्लॉक है आपका फोर्थ, जिसमें मैंने आपको बताया है आपका क्या है स्टेट, ठीक है। ये हंड्रेड परसेंट हमेशा ट्वेंटी मार्क्स में आता है। इसके अंदर मैंने आपको बताया कि आपसे पूछता है कि मार्क्सिस्ट के क्या व्यूज़ हैं और आपके लिबरल यानी कि उदारवादियों के क्या व्यूज़ है कि राज्य को लेकर के, कि राज्य का क्या काम होता है, वो सारा कुछ आपको इसमें बताना होता है और ये ट्वेंटी मार्क्स में आता है। तो इनको तो आप अच्छे से करके जाओ। तो ओवरऑल अगर आप ये सारा करके जाओगे तो टोटल आपको क्या देखने को मिलेगा कि आपने फिफ्टी मार्क्स का प्रिपरेशन अपने एग्जाम में कर लिया। हंड्रेड मार्क्स का यहाँ पर आपका क्वेश्चन पेपर होता है, जिसमें से आधा तो आपने यहीं से तैयारी कर ली, जिसमें से आपको एक टॉपिक ये पढ़ना है, जब आप रेनेसांस करोगे तो मानवतावाद ऑब्वियस है, आराम से हो जाएगा। और दूसरा ये पढ़ना और तीसरी, यानी तीन क्वेश्चन करोगे पचास नंबर आपके हाथों के अंदर होने वाले। यहाँ तक क्लियर। चलो आगे बढ़े। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो नेक्स्ट जो आपको करना है, अब आपको सबसे ज़्यादा ध्यान रखना है। इसके बाद देखो आपको करना है रशियन, रशियन रेवोल्यूशन। सारे रेवोल्यूशन ज़रूर करो। फर्स्ट और सेकंड वर्ल्ड वॉर नहीं पूछा जाता, दोबारा बता रही हूँ। उसके बाद आपको कोल्ड वॉर पे ध्यान होना चाहिए। आपका फ्रेंच रेवोल्यूशन तो हंड्रेड परसेंट है, ये तो ऑल टाइम फेवरेट है। रेवोल्यूशन में जितना रशियन नहीं आएगा देखो उतना मैं बता रही हूँ फ्रेंच आपसे पूछा जाता है। तो कभी-कभी जैसे दिसंबर 2021 की मैं बात करूँ तो ये तीनों क्वेश्चन पूछे गए थे, तो यहाँ से क्या है दो क्वेश्चन तो आपको हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेगा ही। तो फ्रेंच को ज़रूर करो, कोल्ड वॉर करना है आपको जो आपसे पूछा ही जाता है, ठीक है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ, इन सबको लाइन से करना है आपको, ये सब एक दूसरे से कनेक्ट है। नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट ये टॉपिक करो, ये भी आएगा, ठीक है। ये सारे टॉपिक आपको एक्स्ट्रा करना है। अब अगर मैं बात करूँ तो देखो फ्रेंच रेवोल्यूशन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये पूछेगा, ये सारे ट्वेंटी मार्क्स में आते हैं, ठीक है। अगर ओवरऑल मैं बात करूँ तो देखो एक बार को हो सकता है कि ये चारों क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखा जाए, ठीक है, पूरे, लेकिन आप देखोगे तो इसमें से कम से कम दो नहीं तो तीन क्वेश्चन आपके हाथों में आएगा। इसका मतलब है बाकी के जो फिफ्टी मार्क्स का एग्जाम है यहाँ से कवर हो जाएंगे। ये ट्वेंटी मार्क्स का आता है, ये भी ट्वेंटी मार्क्स में पूछा जाता है, कोल्ड वॉर भी ट्वेंटी में आएगा अगर आएगा, नॉन अलाइनमेंट भी ट्वेंटी में पूछा जाता है, ठीक है। आपको पता ही है सबको कि कोल्ड वॉर के बाद ही आपका नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट स्टार्ट हुआ था। तो ये क्या है कि कभी-कभी ये तीनों, जैसे दिसंबर 2021 की एग्ज़ाम की बात करूं तो इसमें तीनों चीज़ें पूछी गई थी ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स में। तो आप देखो कितनी अच्छी अपॉर्चुनिटी थी आपके हाथों में। रेवोल्यूशन के बारे में सभी जानते हो, और अगर सब कुछ नहीं आएगा तो देखो फ्रेंच सबसे ज़्यादा आता है, कोल्ड वॉर, ठीक है। अभी अब मैं आपको क्वेश्चन पेपर भी दिखाने वाली हूँ। उसके बाद हम बात करेंगे नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट करके जाइए, यहाँ से भी आपको हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन देखने को मिलने वाला है। उसके बाद देखो आपको क्या करना है, फिर आपको मैंने बताया कॉलोनिज्म, ठीक है। कॉलोनिज्म करोगे तो यहाँ पर आपको क्वेश्चन भी ट्वेंटी मार्क्स का पूछा जाता है, ये भी आता है ट्वेंटी मार्क्स का, ठीक है। और इसके टाइप्स पूछे जाते हैं, ये पढ़ के जा सकते हो। और डी कॉलोनाइजेशन इसको भी करके जा सकते हो, डी इंडस्ट्रियलाइजेशन इसको करके जा सकते हो। और ब्यूरोक्रेसी और वेलफेयर ये अभी रिपीट नहीं हुआ है तो आपके एग्जाम में आने के पूरे चांसेस हैं, इसको नोट कर लो, आपको ये सारी चीज़ें करके जा सकते हो, ठीक है। मान लो आपको मैंने इनमें से बताया, बट ज़रूरी थोड़ा आपको सब कुछ पसंद आ रहा है या सभी कर लोगे, नहीं, आपके ऊपर है ना आपको कौन सा टॉपिक समझ में आ रहा है या नहीं। तो यहाँ आपको बताना है कि ब्यूरोक्रेसी और वेलफेयर स्टेट ये आपके ट्वेंटी और आपके टेन मार्क्स में पूछ लिए जाते हैं। तो ये आपके ऊपर है कि आपको कौन सी चीज़ें लग रही हैं, तो आप ये कर सकते हो। यहाँ से आपके एग्जाम में आपको क्वेश्चन देखने को पूरे पूरे चांसेस है कि मिलने ही वाला है और मिलेगा भी, नो डाउट।
यहाँ तक क्लियर हो गया। नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट के बाद आपसे एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि आपको ये भी कभी-कभी या मैक्सिमम देखो पूछ लिया जाता है, न्यूक्लियर आर्म रेस, ठीक है। ये भी बहुत ईजी है, बाकी अभी ये जून 2022 का जो आपका एग्ज़ाम हुआ था उसमें भी ऑलरेडी ये पूछा गया था। इसमें आपको सारी चीज़ें बताने हैं कि जितने भी कंट्रीज है किसने कौन से अटोमिक बॉम्ब ये सारे यूज़ किए थे, किस काम के लिए किए थे, ये सारा कुछ ये लोग यहाँ पर पूछते हैं। तो आपको ये टॉपिक भी कर लेना है, ठीक है। लेकिन अभी अगर मैं बात करूँ तो देखो आप लोगों को क्या करना है, ये चारों तो करके जाओ, ठीक है। ये ऑप्शनल है, कभी-कभी आता है कभी-कभी नहीं आता है, ज़रूरी नहीं है कि आएगा। हाँ ये दोनों पक्का आएंगे, ठीक है। और पीछे जो मैंने अभी आपको बताया, आपके जो स्टार्टिंग के जो 4 यूनिट है वेरी इंपॉर्टेंट है, वहाँ से आपको एग्जाम में 100% चारों से क्वेश्चन देखने को मिलने वाला है। 50 मार्क्स के लिए वहाँ से पढ़ लीजिए आप सभी, और बाकी के 50 मार्क्स के लिए इसको पढ़ के जाओ, ठीक। ये तो एक बात हो गई आप सभी की, यहाँ तक क्लियर हो गया। उसके बाद देखो मैंने आपको क्या बताया था ये कि आप लोग इंडस्ट्रियलाइजेशन, कंज्यूमर इसको पढ़ के आ सकते हो, सारे वॉर तो पढ़ के जाना है। कोलोनियलिज्म और इसके प्रकार यानी कि इसके टाइप्स पूछे जाते हैं, यूनिट 18 है, इसको भी करके जाना, यहाँ से भी आपको देखने को मिलेगा। एक है आपका राष्ट्रवाद है, तो राष्ट्रवाद की अगर मैं बात करूँ तो ज़रूरी नहीं है कि यहाँ से आए, लेकिन ये आता भी है। फिर इसमें आपसे नेशनलिस्ट या फिर नेशन और स्टेट का रिलेशन पूछता है, तो अगर आप स्टेट अच्छे से कर लोगे तो नेशन और स्टेट हो जाएगा। यूनिट 10 है तो आप लोग इसको भी पढ़ के जा सकते हो, ठीक है। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि ये आपके एग्जाम में आएगा, ठीक है, श्योरिटी नहीं है, कभी-कभी आता है कभी-कभी नहीं, क्या पता आपके एग्जाम में आ जाए, तो आप इसको करके भी जा सकते हो। यहाँ तक क्लियर हो गया कि आपको क्या-क्या पढ़ना है क्या-क्या नहीं। मैंने कुछ एक्स्ट्रा टॉपिक्स भी इसलिए बताए कि बाई चांस आपको कोई और टॉपिक समझ में नहीं आ रहा तो आप दूसरा टॉपिक करके जाओ, ठीक है, क्योंकि उसके आने के पूरे पूरे चांसेस होते हैं। अभी मैं आपको दिखाती हूँ कि कितने क्वेश्चंस रिपीट होते हैं। यहाँ तक क्लियर हो गया, यहाँ तक क्लियर हो गया, जल्दी से कमेंट करके बताइए कि आपको यहाँ तक क्लियर हो गया है। और चलिए फिर इधर मैं बात करती हूँ यहाँ तक। उसके बाद अब मैं आपके साथ previous year question paper discuss करने वाली हूँ कि लास्ट जो आपके 2015 से लेके 2022 तक जितने भी एम एच आई टू के एग्ज़ाम हुए हैं, किस तरीके से क्वेश्चंस पूछे गए, वो मैं डिस्कस करने वाली हूँ। अगर आप लोगों को दिसंबर 2021 का और जून 2022 का इसका मैं क्वेश्चन पेपर ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ, इसलिए आज की वीडियो में मैं वो नहीं दिखाऊंगी। तो दिसंबर 2021 जून 2022 में जो क्वेश्चन पेपर आया था, अगर आपको इसको देखना है तो एम एच आई टू की प्लेलिस्ट में जा कर के चेकआउट कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, नहीं तो प्लेलिस्ट को चेकआउट कर सकते हो। एम एच आई टू की प्लेलिस्ट ओपन करेंगे आप लोग तो दिसंबर और जून दोनों के क्वेश्चन पेपर आपको वहाँ देखने को मिल जाएंगे, ठीक। चलिए बढ़ते हैं और जितने टॉपिक्स मैंने आपको बताए अब ये देखते हैं कि यहाँ से किस तरीके से क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछा जाता है।
तो चलिए मैं अब आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ दिसंबर 2019 का क्वेश्चन पेपर मैं आप सभी को दिखाती हूँ, ठीक है, कि 2019 के दिसंबर के एग्जाम में आपसे क्या-क्या एम एच आई टू के मॉडर्न वर्ल्ड में किस तरीके से जो जो मैंने Topics आपको बताए हैं वहाँ से किस तरीके के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ। ये रहा आप सभी के सामने पहला question, explain the relationship between science and religion as a propagated by the enlightenment thinker. तो ये आपका यूनिट 2 है, मैंने आपको भी बताया इनलाइटनमेंट वाला चैप्टर करके जाओ, इनलाइटनमेंट के लेकर के। तो आप अपने सेकंड यूनिट के अंदर देखोगे तो साइंस और रिलीजन, देखो साइंस और रिलीजन वाला जो आपका सब टॉपिक है ना आपके इनलाइटनमेंट वाले चैप्टर में, इसको ज़्यादातर पढ़ के जाना क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन सबसे ज़्यादा ये लोग पूछते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेकंड आपसे पूछा discuss the different path of capitalism industrialisation in Europe. तो आपको अपने यूरोप में जो इंडस्ट्रियलाइजेशन के बारे में है, जो औद्योगिकरण के बारे में, इसके बारे में आपको बताना है। तो इसके लिए क्या इन्होंने अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट जो पाथ रास्ते चुने थे उसके बारे में आपको बताना है, जो कि मैंने अभी आपको इंडस्ट्रियलाइजेशन का टॉपिक भी बताया, ठीक। इसके बाद देखो मैंने आपको ब्यूरोक्रेसी के बारे में बताया, analyse the growth of bureaucratization as an institution in the modern world. तो ब्यूरोक्राइजेशन में आपको पूरा बताना है इसके बारे में। ये कभी-कभी आता है और कभी-कभी नहीं, ज़रूरी नहीं है कि हर बार एग्जाम में आता है, ये कोई से भी एग्जाम में आ सकता है, लेकिन ब्यूरोक्रेसी का भी टॉपिक आप लोग कर सकते हैं और ये इजी टॉपिक है, आप ऑलरेडी आप बहुत सारे स्टूडेंट इसके बारे में ज़रूर जानते होंगे, ठीक है। चलो आगे दिखाते हैं। नेक्स्ट की अगर हम बात करें discuss the different model of nationalism in Europe. तो मैंने अभी आपको कहा ना, आपको राष्ट्रवादी वाला जो आपका चैप्टर है यूनिट 10, ये भी कभी-कभी आता है, तो कौन से एग्जाम में आ जाए कुछ आइडिया नहीं है, लेकिन आप ने-, जो नेशनलिज्म है ना आपका यूनिट 10, इसको भी पढ़ के जा सकते हैं, ठीक है। यहाँ से भी आने के चांसेस है और अगर आएगा तो देखो इस तरीके से वो आपसे क्वेश्चन पूछेगा। चलो आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 देखो, शॉर्ट नोट है, कोई भी आपको 2 करना है। सोशलिस्ट इंडस्ट्रियलाइजेशन, इंडस्ट्रियलाइजेशन से देखो अगेन क्वेश्चन पूछा है कार्ल मार्क्स के बारे में, तो कार्ल मार्क्स आपके मार्क्सिस्ट हैं, तो ये सेपरेटली इनसे पूछ लिया जाता है। ये अगर मैं बात करूँ ये आपके यूनिट 4 में ही मिल जाएंगे, इसके बारे में आप डिटेल में कर सकते हो। देखो लिबरल स्टेट, मैंने आपसे कहा ना स्टेट वाला आपका 100% क्वेश्चन आता है, तो लिबरल स्टेट मतलब क्या है, जो उदारवादी जो राज्य के बारे में उन्होंने बातें कही थी ये आपको लिखना है। इस वाले में इन्होंने 10 मार्क्स का पूछा, ठीक। फर्स्ट यूनिट का ये देखो renaissance and the rise of a new culture, renaissance का देखो 10 मार्क्स का यहाँ। अभी मैंने आपको ऊपर कहा था अगर इनलाइटनमेंट वाला चैप्टर जो है वो 20 में आएगा तो ये 10 में आएगा, इसलिए देखो मैंने अभी आपको ऊपर दिखाया आपका सबसे पहला क्वेश्चन जो है इनलाइटनमेंट वाला इन्होंने ट्वेंटी में पूछा था, इसी वजह से रेनेसांस इन्होंने टेन में पूछ लिया, ठीक है। लेकिन ये आपको हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो मैंने अभी आपको बताया, देखो यूनिट वन से दो क्वेश्चन मिले थर्टी मार्क्स। फिर मैंने आपको बताया ये दो जो क्वेश्चन दिख रहे हैं ना, आप ये मत सोचो कि यूनिट फोर अभी तो मैं आपने कहा था ट्वेंटी मार्क्स में आता है, यहाँ तो टेन में पूछा। ये दोनों ही यूनिट फोर से ही है, एक मार्क्सिस्ट है और ये लिबरल है, ठीक है। तो ये दोनों मिलाकर आपके ट्वेंटी मार्क्स का हो गया। तो आपको ये फोर चैप्टर तो करके ही जाना है। जब चार चैप्टर अच्छे से कर लोगे फिफ्टी मार्क्स यहीं से बनते हैं। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं। सिक्स में देखो मैंने अभी आपसे बोला आइडिया ऑफ डीकोलोनाइजेशन भी पूछा जाता है, अभी मैंने आपको ऊपर टॉपिक बोला। तो इस डीकोलोनाइजेशन से क्वेश्चन क्या पूछेगा, discuss the idea of decolonisation and explain it in the context of different theoretical model, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ideological and economic factor that the emergence of modern international relation. तो आपको बताना है कि जितने भी सबके इंटरनेशनल रिलेशन है, देखो एक आध क्वेश्चन तो एक्स्ट्रा होगा लेकिन मैच सेम नहीं होगा, ये ज़रूरी नहीं है कि ये हर बार आता है। आगे बढ़ते हैं, जो आएगा ही आएगा, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो trace the growth of technological revolution, जो आपका नाइनटीन और ट्वेंटी सेंचुरी में जो टेक्नोलॉजिकल रेवोल्यूशन हुआ था उसके बारे में आपको बताना है। नेक्स्ट है आपका discuss the various form of violence by the non state actors. यहाँ पर आपको जितने भी अलग अलग तरीके के वायलेंस हुए थे उसके बारे में डिस्कस करना है। क्वेश्चन नंबर टेन है आपका relationship between the consumerist and the capitalist growth. मैंने अभी आपसे कहा था यूनिट थर्टी टू है ये आपके बुक में, इसको करके जाओ। ये थर्टी टू तो आपको मैक्सिमम ट्वेंटी मार्क्स में देखने को मिलेगा, तो थर्टी टू ईजी है, एक बार पढ़ेंगे तो आप लोग कर भी पाओगे। तो थर्टी टू करके जाओ, ठीक है। कैपिटलिज्म, कोलोनियलिज्म, इन सब के बारे में आपको पता होना चाहिए। चलिए एक बार हिंदी वाले स्टूडेंट भी आप लोग एक बार जल्दी से ये अपना क्वेश्चंस को चेकआउट कर लो, चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लो, इसको आराम से देखते रहना कि आपके कौन से टॉपिक से किस तरीके से यहाँ पर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। ये तो बात हो गई आपकी दो हज़ार उन्नीस की, मैंने दिखा दिया। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट देखो जून दो हज़ार बाईस का भी क्वेश्चन पेपर मैं आपके साथ डिस्कस करा देती हूँ कि यहाँ पर किस तरीके से क्वेश्चंस आपसे पूछा गया था। आगे बढ़ने से पहले मैं ये पहले बताना चाहूँगी, जो भी हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो, हमारे चैनल पे नए नए आए हो, पहले तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। कोई भी डाउट, कोई भी क्वेरी आप वहाँ पे पूछ सकते हैं। पीडीएफ के लिए चैनल पे जब भी वीडियोस अपलोड हो रही है उसके लिंक विंक वहाँ पे सब कुछ शेयर किया जाता है, तो उसके लिए चैनल पे बने रहिए। और दूसरी चीज़, यहाँ पर जो भी दो हज़ार तेईस के लिए प्रिपरेशन कर रहा है तो PAID Classes अवेलेबल है, ठीक है। इनरोलमेंट स्टार्ट हो चुके हैं। अगर आप में से कोई भी इंटरेस्टेड है क्लासेस लेने के लिए तो बाकी की इंफॉर्मेशन आपको WhatsApp नंबर के थ्रू मिल जाएगी।
ठीक है। तो जो भी इंफॉर्मेशन अगर आप लोग चाहते हैं, जहाँ पे आपको MHI 1 2 4 5 सब कुछ डिटेल में कराया जाता है, ठीक है, विद पीडीएफ भी प्रोवाइड की जाएगी और सारा कुछ जैसे आपको अपने एग्ज़ाम में लिखना है वो सारा कुछ कराया जाएगा। वो कराने के बाद, वो करने के बाद इस PAID Classes को जो भी स्टूडेंट ले लेंगे उसके बाद आपको कोई और बुक्स पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, कोई और वीडियोस देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इससे आप लोग अपना अच्छा स्कोर कर लोगे। तो आप लोग जितने भी स्टूडेंट नेक्स्ट सेशन की तैयारी करें, क्लासेस लेना चाहते हैं, तो आप लोग इनरोलमेंट करा सकते हो। अब आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने के बाद हम ये देखें, क्योंकि हमारे चैनल पे जितने भी आए हैं यहाँ पे नए नए, मैं आप सभी से सजेस्ट कर, जितना भी मैं आपको बताने वाली हूँ क्वेश्चंस यहीं से आएगा। आप ये मत सोचना कि मैम ने कुछ भी बता दिया यहाँ से नहीं आएगा, ऐसा नहीं है। अब तक मैंने जितने भी सब्जेक्ट के क्वेश्चंस या टॉपिक्स बताए सारा कुछ वहीं से आया है, ठीक है। तो आप लोग इस वीडियो पे ट्रस्ट कर सकते हैं और इसको फॉलो भी कर सकते हैं जो भी चीज़ें मैं आपको बता रही हूँ। फिर मैं आपको MHI 2 का जब आपका एग्ज़ाम हो जाएगा क्वेश्चन पेपर भी एनालाइज कराऊंगी और मैं दिखाऊंगी कि क्या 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 चीज़ें आपसे पूछी गई थी। चलो जून 2022 के भी देख लेते हैं किस तरीके से क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। देखो इंडस्ट्रियलाइजेशन का दोबारा आपसे क्वेश्चन आया, write a short note on the socialist pattern of industrialisation. Next देखो इनलाइटनमेंट पे क्वेश्चन आया है, contribute to the making of the modern world, unit 2 है ये आपका पूरा ओवरऑल। तो इनलाइटनमेंट 100% देखो आएगा ही आएगा, इसको करके जाओ। नेक्स्ट अगर हम बात करें थर्ड, देखो ये एक और है इम्पीरियलिज्म, ठीक है। इम्पीरियलिज्म भी कभी-कभी आता है आपका साम्राज्यवादी, तो ये कभी-कभी आता है कभी-कभी नहीं आता है, तो ये भी एक टॉपिक है, पढ़ना चाहो तो कर सकते हो, क्या पता आपके एग्जाम में आ जाए, बट ज़रूरी नहीं है कि ये आएगा, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़े, नेक्स्ट देखो फोर्थ क्वेश्चन, यहाँ पे देखो वेलफेयर स्टेट पूछा है, क्योंकि अभी मैंने आपको इसका पिछले जो क्वेश्चन पेपर दिखाया उसके अंदर आपने देखा ब्यूरोक्रेसी आया था, उसमें वेलफेयर नहीं आया, इसलिए इस वाले में आपसे वेलफेयर स्टेट पूछ लिया। तो वेलफेयर स्टेट का पूरा कॉन्सेप्ट बताना है और इसमें इंग्लिश और आपके जापानीज वेलफेयर स्टेट के बीच में कंपेयर करना है। ये फोर्थ क्वेश्चन है। वेलफेयर स्टेट अगर जब आएगा तो इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाएगा जो मैंने आपको अभी बता दिया। आते हैं शॉर्ट नोट की तरफ। देखो ये रहा आपका फर्स्ट चैप्टर, सेकंड भी आया, फर्स्ट का देखो मैंने बताया ना ह्यूमैनिज्म, ये रहा आपका unit third theories of nationalism, unit 10 से क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। अभी मैंने आपसे, और ये अभी आपने देखा पिछले वाले पेपर में 20 मार्क्स का आया था कि थ्योरीज बतानी है आपको, ठीक। आगे चले, नेक्स्ट देखोगे सेक्शन बी आपका है नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट। अभी मैंने आपको बताया था कोल्ड वॉर के ये बाद हुआ था जस्ट, तो यहाँ पर आपको बताना है कि कोल्ड वॉर के बाद नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट क्या है, ये पूछ लिया जाता है। इसके अलावा आप नेक्स्ट की क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, analyse the relationship between demography and the social economic change, ये भी एक इंपॉर्टेंट है, ये भी कभी-कभी आपको देखने को मिलेगा। अगर ये आया तो ये भी कभी-कभी आता है, बट ज़रूरी नहीं है कि आपके में आएगा या नहीं। तो अगर आपको इस क्वेश्चन को भी रेडी करना है तो 100% कर सकते हैं, क्या पता आपके एग्जाम में ये आ जाए, ठीक। चलो बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 8 की तरफ। ये देखो यूनिट 32, मैंने ऑलरेडी कहा कंज्यूमर मूवमेंट आपके में आएगा ही आएगा, इसको पढ़ के जाना, करके जाना।
ठीक है, इजी है, अगर आप करके जाना चाहते हो तो हंड्रेड परसेंट है कि आप इसको करके जाइए, क्योंकि कंज्यूमर से मूवमेंट से आपसे क्वेश्चन देखने को ज़रूर मिलता है, पूछा भी जाता है। क्वेश्चन नंबर नाइन करेंगे, explain the problem arising out of the modern industrial development. तो इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट से आप देख सकते हो, इंडस्ट्री से क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहा है, बार बार नहीं बहुत बार, तो उसको अच्छे से कर सकते हैं। नेक्स्ट आते हैं short note nuclear arm race. जैसे कि मैंने अभी आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक में नाम दिखाया ही था कि nuclear arm race, non alignment movement, ये पक्का आएंगे। इन सारे टॉपिक को मिला के दो से तीन टॉपिक आपको मिल, सारे लेवल आपके जितने भी सारे रेवोल्यूशंस हैं और आपका न्यूक्लियर आर्म रेस और आपका नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट, इन सबको मिला के दो से तीन क्वेश्चन आपके एग्जाम में आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट है challenges to the unipolar world, ये भी आपको देखने को मिलेगा, टेन मार्क्स में ही आता है ये वाला टॉपिक भी, करना चाहो तो कर सकते हो। चलो आगे बढ़ते हैं, ये सारे आप सब हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट आप इसको चेकआउट कर लेना। इस तरीके से सारे टॉपिक्स आपसे आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। चलिए बढ़ते हैं, मैं आपको जल्दी से दो हज़ार इक्कीस और बाईस के भी क्वेश्चंस दिखा देती हूँ कि वहाँ पर किस तरीके से क्वेश्चंस पूछा गया था, अब आपके में क्या-क्या देखने के आने के चांसेस हैं। देखो ये है आपका फरवरी दो हज़ार इक्कीस का क्वेश्चन पेपर। इसके बाद दिसंबर में हुआ था, दिसंबर दो हज़ार इक्कीस का ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ, अभी मैं आपको फरवरी का दिखा रही हूँ। उसके बाद जून दो हज़ार बाईस का डायरेक्ट करेंगे ताकि आपको एक आइडिया हो कि लास्ट टाइम ये आया था तो आपकी बार आने के क्या चांसेस हैं। एक बार फरवरी दो हज़ार इक्कीस को भी देख लेते हैं। जो जो मैंने बताया ये देखो, यूनिट वन रेनेसांस के बारे में आया, in what ways the Renaissance mark the emergence of a new culture in Europe. तो आपका जो पुनर्जागरण यहाँ पर इसका एमरजेंस हुआ था यूरोप के अंदर, ये कैसे हुआ था इसके बारे में पूरा फर्स्ट चैप्टर है। ठीक है, आगे बढ़े, ये पक्का आएगा। अब देखो, अब आपका फर्स्ट चैप्टर यहाँ ट्वेंटी में पूछा तो सेकंड आपका टेन में ही आएगा। ठीक है, चलो आगे बढ़े। नेक्स्ट है discuss the features of modern society with emerge following of the process of modernity से यहाँ पे इन्होंने विशेषताएं पूछ ली हैं। ठीक है, एक आध क्वेश्चन तो आपको एक्स्ट्रा मिलेगा ही। नेक्स्ट है देखो nationalism, write a short note of the emergence of nationalism in the modern world. Again twenty marks में ही आया है, पहले भी आया था, अब भी आया है, बीच में टेन मार्क्स का आया था। नेशनलिज्म भी पढ़ के जा सकते हैं आप सभी। नेक्स्ट है what are the challenges to the democracy at the beginning of the twenty first century. तो आपके क्या क्या चैलेंजेस डेमोक्रेसी के लिए जब ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में इसकी बिगिनिंग हुई थी तो क्या क्या आपको देखने को मिलता है, ये एक आध क्वेश्चन मैंने पहले का एक्स्ट्रा आएंगे। Bureaucracy repeated question, commercial capitalism repeated, ये आएगा ही आएगा, आता भी है, तो ये जल्दी से आप लोग देख सकते हैं। जो बताया साफ सीधी सी यहाँ पे नज़र आ रहा है। आगे देखो legacy of the French Revolution. देखो फ्रेंच रेवोल्यूशन में कुछ भी आएगा तो मैक्सिमम लीगेसी ही पूछता है। तो legacy of the French Revolution for the polity in the modern world, French Revolution twenty marks.
आगे explain the nature of international rivalries हुई थी आपकी ट्वेंटी सेंचुरी में, ये आपको करना है। What are the ways in which the revolution in realm of knowledge influence the modern world, जैसे कि आपको पता ही है एक आध क्वेश्चन हट के आएगा। लेकिन आगे देखो, write a short note changes in the modern class society, तो जो भी आपके मॉडर्न क्लास सोसाइटी में बदलाव आपको देखने को मिलते हैं उसके ऊपर बात करना है। टोटल वॉर का कॉन्सेप्ट है, how has the total war brought major changes in the making of our society. Total war भी आप लोग पढ़ के जा सकते हैं, ये भी आपको कभी-कभी आपके एग्जाम में देखने को मिल सकता है, यहाँ से भी क्वेश्चन ये लोग पूछते हैं, ठीक है। बट आएगा या, या नहीं ये श्योरिटी नहीं है, बट आप इसको जाकर देख सकते हैं। रहे बात, जल्दी से एक बार मैं हिंदी मीडियम वालों को भी दिखा दूँ, फरवरी 2021 का ये रहा आपके क्वेश्चन पेपर, आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। बाकी मैंने आपको ये दिखाया कि जितने भी टॉपिक्स मैंने आपको बताए हैं उन्हीं से रिलेटेड आपसे यहाँ पे क्वेश्चंस पूछे गए हैं। जल्दी से मैं आपको जून 2022 का दिखाती हूँ ताकि लास्ट टाइम क्या आया था और अब आपके एग्जाम में आने के क्या चांसेस हैं। चलो अब हम डिस्कस करने वाले हैं आपका MHI02 का जून 2022 जो अभी लास्ट टाइम हुआ था, यहाँ पर क्या-क्या क्वेश्चंस पूछे गए थे। चलिए पहला क्वेश्चन देख सकते हो, analyse the basic argument of the romantics challenging the ideas of the enlightenment thinker. मैं आपको बता दूं यूनिट थर्ड है ये। अभी मैंने आपको बोला रोमांटिक चैलेंजिंग, क्योंकि यहाँ पे ना इस बहुत सारे जो आपके हिस्टोरियंस हैं इन्होंने एक दूसरे को चैलेंज किया है, क्रिटिसाइज़ करा है, तो इससे रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछेगा। तो एनलाइटनमेंट का देखो ट्वेंटी मार्क्स हंड्रेड परसेंट आया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, explain the liberal conception of the state. तो लिबरल आया, तो इस बार आपको मैं ये सजेस्ट करूँगी मार्क्सवादी अच्छे से स्ट्रॉन्ग करके जाओ, मार्क्सिस्ट पूछने के पूरे चांसेस हैं इस बार स्टेट के, ठीक है। यूनिट फोर है ये आपके बुक के अंदर। लिबरल अगर लास्ट टाइम आया तो इस बार आपके में पूरे चांसेस मार्क्सिस्ट आएगा। ये रोमांटिक चैलेंज पूछा तो इस बार यूनिट सेकंड आने के पूरे चांसेस है, जिसमें साइंस और रिलीजन के बारे में आपको एनलाइटनमेंट को करना है, आप लोग उसको पढ़ के जाना। आगे बढ़े, चलो दो मैंने आपको बता दिए। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखो, discuss the contemporary challenges to democracy. तो डेमोक्रेसी का ऊपर भी आया था। देखो नेक्स्ट देखो कैसे आपका सोशलिस्ट इंडस्ट्रियलाइजेशन कैपिटल इंडस्ट्रियलाइजेशन से डिफरेंट है, ये पूछा गया था, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि इस बार भी यही आएगा। आगे बढ़े, शॉर्ट नोट था realism, Marxism on capitalism, different form of bureaucracy और मर्सेंटलिज्म। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, ये मैं आपको बता दूँ यूनिट वन है आपका, ये आप पढ़ के जाना। मार्क्सिस्ट पूछा है आपके कैपिटलिज्म पे क्या, और ये देखो ब्यूरोक्रेसी आया ना, देखो टेन मार्क्स में पूछा है, टेन या ट्वेंटी में देखने को मिलेगा। अगर लास्ट टाइम टेन में आया तो क्या पता आपके एग्जाम में ट्वेंटी में ये क्वेश्चन देखने को मिले, नहीं तो वेलफेयर स्टेट करके जाओ, आपके एग्जाम में पूरे चांसेस हैं वेलफेयर स्टेट ये आपसे पूछ सकता है। क्लियर। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे देखो नेक्स्ट, ये वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको करके जाओ, मैं यही सजेशन दूंगी, ये बहुत बार पूछा जा चुका है। कॉलोनिज्म क्या होता है और इसके डिफरेंट अप्रोचेस दिए गए थे, ये करके जाओ ट्वेंटी मार्क्स में, ये बहुत बार रिपीट हुआ है, बार बार हुआ है। और ये देखो नेक्स्ट है न्यूक्लियर आर्म रेस के बारे में, ठीक है, इसने कैसे एफर्ट्स दिए थे कंट्रोल करने के लिए, ये भी पूछा जाता है। तो ये देखो फ्रेंच रेवोल्यूशन लीगेसी दोबारा पूछा है, तो रशियन जितना नहीं आता उतना फ्रेंच रेवोल्यूशन ज़्यादा आता है। इसमें देखो कोल्ड वॉर नहीं आया तो पूरे चांसेस है इस बार आपके में कोल्ड वॉर आ जाए, ठीक है, नहीं तो आपके में नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट कर लेना, इसमें नहीं पूछा है तो आपके में आने के चांसेस पूरे बनते हैं, ठीक है। नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट आपके में आने के पूरे चांसेस बनते हैं। यूनिट थर्टी टू भी कर लेना, ये बार बार मैं आपसे कह रही हूँ। डिफरेंट थ्योरीज दी गई हैं, डेमोग्राफिक का भी रिपीट हो रहा है आजकल बार बार, तो इसको भी पढ़ के जाओ। और रही बात यूनिपोलरिटी, इंटरनेट और द नॉलेज रेवोल्यूशन, डेवलपमेंट क्या है मॉडर्न मेडिसिन में, और गोरिल्ला वॉर सॉरी गोरिल्ला वारफेयर, तो ये कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो कभी-कभी आते हैं कभी-कभी नहीं आते हैं, तो ये ज़रूरी नहीं है, तो कुछ भी आ सकता है, मेन चीज़ तो यही है। तो आपको जो भी चीज़ें मैंने बताई हैं अच्छा स्कोर करना है, आपको सारा कुछ पढ़ने में नहीं लगे रहना, मेनली आपको फोकस करना है कि सबसे ज़्यादा जो रिपीट होता है, ठीक है। अभी मैंने आपको दिखा भी दिया क्वेश्चन यहाँ पे रिपीट हो रहे हैं, पूछे जा रहे हैं, बताए भी जा रहे हैं, और जो जो बताया वहाँ से आपको देखने को मिल ही रहा है। तो ओवरऑल हमें आज की वीडियो को देखने के बाद क्या समझ में आ रहा है कि हमें यूनिट वन से लेकर के यूनिट फोर पूरे अच्छे से करना है, ताकि हमारे एग्जाम में फिफ्टी मार्क्स यहाँ से कम पूरे पक्के हो जाएं, जिससे आपसे टोटल तीन क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। क्लियर? चलो तीन क्वेश्चन तो आपने कर लिया, कोई भी पांच करने हैं। दो क्वेश्चंस के लिए आपको क्या करना है, सारे रेवोल्यूशन कर लो, ठीक है, रेवोल्यूशन कर लो, ठीक है, चाहे फ्रेंच चाहे आपका रशियन हुआ, कोल्ड वॉर, ये तीनों कर लो, तीनों इसमें इंक्लूडेड है, ठीक है। फ्रेंच रेवोल्यूशन, रशियन और कोल्ड वॉर, क्या पता दोनों आ जाए, क्या पता तीनों आ जाए, क्या पता एक ही है, तो हम एक ही लेके चलते हैं। लेकिन मैं आपको बता रही हूँ दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में तीनों आए थे, ठीक है। नेक्स्ट टाइम भी मैंने आपको बताया नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट इस बार नहीं आया तो आपके आने में पूरे चांसेस हैं। वेलफेयर स्टेट कर लो, ब्यूरोक्रेसी आ चुका है टेन में, ब्यूरोक्रेसी ट्वेंटी में भी आ सकता है नो डाउट। और आपका जो यूनिट थर्टी टू है कंज्यूमर वाला, उसको पढ़ के जा सकते हैं। और यूनिट टेन है आपका नेशनलिज्म, इसको पढ़ के जाना। और एक है आपका कॉलोनिज्म, इतना कर लो क्योंकि अभी आपके पास टाइम है, ठीक है, दस पंद्रह दिन का समय है अभी आपके पास, थोड़ा दस दिन का मैक्सिमम तो टाइम है ही, तो इतना करके जाएंगे तो आपकी बात बन जाएगी। तीन क्वेश्चन तो यहाँ से हंड्रेड परसेंट आएगा। दो क्वेश्चन के लिए इसमें से आप देख लो आपको क्या बेटर लग रहा है, क्या चीज़ सही से समझ में आ रही है। डी कॉलोनाइजेशन भी आप कर सकते हो, कॉलोनाइजेशन और उसकी थ्योरीज पढ़ के जा सकते हो, ठीक है। या रेवोल्यूशन तो एक पक्का आएगा, तो एक क्वेश्चन तो चलो आपका डन हो गया, चार क्वेश्चन तो आपको डन हो गए, एक तो ये तीन क्वेश्चन यहाँ से करोगे और एक कोई रेवोल्यूशन कर लोगे।
एक क्वेश्चन आप कौन सा करना है वो उसके लिए आपको कौन सा टॉपिक पढ़ना है ये आपके ऊपर है, ठीक है। तो पूरा ओवरऑल वीडियो आपने देखा और आशा करती हूँ आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिली होगी। इसके बाद भी आप सभी को कोई डाउट या क्वेरी है तो कमेंट के थ्रू, नहीं तो Telegram Channel for Doubt के लिए आप मुझे वहाँ मैसेज कर सकते हैं, आपके सारे डाउट क्लियर किए जाएंगे। अगर आप सभी का रिस्पॉन्स इस वीडियो पे बहुत अच्छा खासा रहा, जैसे ही मैंने आप सभी को MHI4 और M H I one, M H I one और MHI04 और MHI05, इन तीनों पे मैंने यहाँ पर आपकी एक मैराथन ली थी जिसमें मैंने हर एक क्वेश्चन के बारे में बताया था कि किस में क्या-क्या लिख सकते हो, अभी तक कुछ नहीं पढ़ा तो किस में क्या पढ़ना है, क्या करना है। अगर आप चाहते हो ऐसे ही सेम वीडियो आपकी MHI2 की भी मैं जल्दी से लेकर के आऊँ इन दो दिनों के अंदर, तो आप लोग वीडियो में ज़्यादा से ज़्यादा जितना कमेंट करके बोलेंगे कि MHI2 के आप लोग जानना चाहते हैं कि रेवोल्यूशंस में क्या लिखना है, स्टेट में क्या लिखना है, इनलाइटनमेंट के सेक्शन में क्या लिखना है, तो हर एक में हिंट चाहते हो कि किसमें क्या-क्या करना है, क्या-क्या लिख सकते हैं, तो मुझे ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो के नीचे कमेंट करके बताइए। जितना ज़्यादा आपके कमेंट होंगे उतनी जल्दी आपके एग्ज़ाम से पहले MHI2 के सारे क्वेश्चंस को यहाँ एक्सप्लेन करूँगी किसमें क्या-क्या लिख सकते हो। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करो, जितने ज़्यादा शेयर करेंगे जितने ज़्यादा लाइक होंगे और जितना ज़्यादा आप हमें सपोर्ट करोगे तो MHI2 भी आपके एग्ज़ाम से पहले इन दो दिनों के अंदर मैं आपके लिए वीडियो लेकर के आऊँगी, जिसमें मैराथन लेकर आऊँगी, जिसमें आपको इन सारे क्वेश्चंस को मैं सॉल्व भी कराऊंगी कि आप इसके अंदर क्या-क्या लिख सकते हो और क्या-क्या नहीं। तो उसके लिए आपको मुझे सपोर्ट करना होगा, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक शेयर करो, कमेंट करके बताओ आज की वीडियो कैसे लगी और क्या इस वीडियो को देखने के बाद आपके जो भी डाउट या क्वेरी थे वो क्लियर हुए या नहीं। अब आपको क्लैरिटी हो गई कि आपको अब क्या पढ़ना है क्या नहीं, वो सारा कुछ मुझे वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में बताना। बाकी आप में से जो भी PAID Classes के लिए इंटरेस्टेड है सब कुछ डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेक किया करो। बाकी के सारे प्लेलिस्ट आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मैंने दिया हुआ है, नहीं तो आप प्लेलिस्ट में चेक करो। सारी वीडियोस जो आपको देखनी है, जो भी सब्जेक्ट की देखनी है उस वाले सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट को चेकआउट करो, सब कुछ मिल जाएगा। क्लियर हो गया। तो ये थी आज की एक छोटी सी वीडियो, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे सब परेशान थे कि MHI2 के लिए अब हमें सबसे ज़्यादा क्या पढ़ना चाहिए, किस पे फोकस होना चाहिए, किस तरीके से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आएंगे, ये मैंने आपको आज की वीडियो में क्लियर कर दिया है। इसके बाद मैं आपको आपके एग्ज़ाम जब हो जाएगा तो क्वेश्चन पेपर भी डिस्कस कराऊंगी और दिखाऊंगी कि जितनी चीज़ें मैंने बताई थी क्या वहाँ से चीज़ें आई थी या नहीं, ठीक है। तो चलिए स्टूडेंट, आज की वीडियो में बस इतना ही। आशा करती हूँ आज की आज की वीडियो हेल्पफुल रही होगी। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.